निपल में दर्द होने पर क्या करें? निप्पल में आमतौर पर दर्द होता है, लेकिन ये होना नहीं चाहिए। दर्द काफ़ी तेज हो सकता है। कभी-कभी निप्पल कट भी सकता है और उनसे खून भी आ सकता है। ऐसी अवस्था में निप्पल के द्वारा कीटाणु स्तन में प्रवेश कर संक्रमण कर सकते हैं। शुरुआती स्तनपान में निप्पल में दर्द हो सकता है, विशेषकर जब शिशु का स्तन से जुड़ाव ठीक से न हुआ हो। यह वीडियो बता रहा है कि शिशु का जुड़ाव ठीक है कि नहीं और शिशु का स्तन से जुड़ाव किस प्रकार बेहतर किया जा सकता है और क्षतिग्रस्त निप्पल को ठीक करने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं। पहले शिशु का मां के स्तन से बेहतर ढंग से गहरा जुड़ाव शिशु के जन्म के एकदम बाद होना चाहिए, जिससे कि निप्पल को क्षतिग्रस्त होने से बचाया जा सके। अगर आपके निप्पल दर्द कर रहे हैं तो सुनिश्चित करिए कि कहीं यह उथले जुड़ाव के कारण तो नहीं हो रहा है। यहाँ शिशु का मुंह पूरा खुला हुआ नहीं है, शिशु सिर्फ निप्पल को ही चूस रहा है। स्तनपान करते समय माँ की उंगलियां स्तन के सामने आ जाने से शिशु को ठीक से स्तन मुंह में लेने में रुकावट आ सकती है और फिर शिशु स्तन से सरक जाता है। जब आपके निप्पल में दर्द महसूस होता है तो शिशु को स्तन से हटा दें। ऐसा आप शिशु के मुंह में किनारे से उंगली डालकर भी कर सकती हैं। ध्यान दीजिए कि आपके निप्पल का आकार नुकीला तो नहीं है। जो निप्पल शिशु के मुंह के तालू से चिपक गया हो, वह सामने की ओर से गोल की जगह नुकीला दिखाई देगा। इससे निप्पल में सूजन आती है और वह क्षतिग्रस्त हो सकता है। आरामदायक स्तनपान के लिए शिशु का मां के स्तन से गहराई से जुड़ाव होना आवश्यक है। जुड़ाव अच्छा होने से बच्चा ज्यादा निप्पल मुंह में ले पाएगा और इससे निप्पल बच्चे के मुंह में और पीछे चला जाएगा। यह अवस्था निप्पल के लिए आरामदायक है, जो कि उथले जुड़ाव में नहीं थी, क्योंकि उसमें निप्पल शिशु के मुंह की तालू से रगड़ रहा था। नई अवस्था में शिशु को दूध भी भरपूर मिलता है।
शिशु का माँ के स्तनों से गहराई से जुड़ाव इस प्रकार करते हैं। शिशु को अपने शरीर के करीब लाकर स्तन को सामने करते हुए अपने शरीर से लगाएँ। शिशु का शरीर सीधा होना चाहिए, उसकी नाक और निप्पल आमने सामने होने चाहिए। दूध की महक के कारण शिशु अपना मुँह खोलने लगेगा। पूरा मुँह खुलने तक धैर्य रखें और जैसे ही ऐसा हो उसे तुरंत अपने स्तन से लगाएँ। हल्के हाथ से अपने स्तन को दबाएँ जिससे कि दूध का प्रवाह शुरू हो। शिशु को हौले से खींचकर अपने पास लाइए, इससे जुड़ाव गहराई तक हो जाएगा। शिशु के हाव भाव से आपको इसके संकेत मिलने लगेंगे। इससे शिशु थोड़ा सा मुँह खोलकर केवल निप्पल को मुँह में लेने के बजाय ज्यादा मुँह खोलकर अधिक स्तन को मुँह में ले पाएगा। शिशु की ठुड्डी स्तन में दबी हुई होगी, ना कि सिर्फ छू रही होगी। ऐसे में आपके निप्पल सामान्य गोलाकार में होंगे, जो कि उसके जुड़ाव ठीक ना होने के कारण नुकीले थे। इस नई अवस्था को सीखने में कुछ समय लग सकता है, पर निश्चित है कि इस अवस्था से आपके निप्पल को आराम मिलेगा और शिशु को दूध भी भरपूर मिलेगा। शिशु को गहराई तक लेकर स्तनपान करने के अलावा कुछ और भी सुझाव हैं जिनसे निप्पल के दर्द से बचा जा सकता है। पहला, शिशु को स्तन पर लगाने के पहले स्तन को हाथ से थोड़ा हल्के से दबाएँ ताकि दूध का प्रवाह शुरू हो जाए। दूसरा, शिशु को अपनी ओर खींचकर जुड़ाव को बढ़ाया जा सकता है। तीसरा, स्तनों को दबाएँ। यह तीन उपाय दूध का प्रवाह बढ़ा सकते हैं और स्तनपान और जल्दी करा सकते हैं। चौथा, स्तन के दूध से निप्पल के घाव भरने में मदद मिलती है। स्तनपान के बाद दूध को निप्पल के ऊपर ही सूखने दीजिए और निप्पल को खुली हवा में छोड़ दीजिए। कभी-कभी निप्पल में दर्द शिशु के मुँह के अंदर संक्रमित छालों के कारण भी हो सकता है। सफेद धब्बों या छालों के लिए शिशु के मुँह के अंदर के भाग का निरीक्षण कीजिए। अगर सफेद धब्बे या छाले हैं तो आशा या स्वास्थ्य कर्मी से संपर्क कीजिए।
अगर आप एचआईवी से ग्रस्त हैं तो उसे स्वस्थ स्तन से ही दूध पिलाएँ और उसे संक्रमित निप्पल वाले स्तन से स्तनपान ना कराएँ। संक्रमित स्तन से दूध निकालकर उसे अलग कर फेंक दें। ऐसा निप्पल का घाव ठीक होने तक करिए। ठीक होने के बाद दोनों स्तनों से स्तनपान कराया जा सकता है। दर्द वाले निप्पल गहराई से जुड़ाव के बाद जल्दी ठीक हो सकता है। अगर दर्द कम नहीं होता है तो आशा या स्वास्थ्यकर्मी से संपर्क करें। याद रखें, निप्पल में दर्द आमतौर पर होता है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। स्तनपान आरामदेह होना चाहिए। निप्पल का दर्द गहराई से जुड़ाव के द्वारा रोका और ठीक किया जा सकता है। शिशु को ऐसी अवस्था में रखिए कि वह सिर्फ़ निप्पल को नहीं, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा स्तन को मुँह में ले सके।